हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में किस टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं वो मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको कुछ दिखाना चाहूँगा, चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे आपको दो टाइप ऑफ CANDLESTICK दिख रहा होगा। सबसे पहला ये CANDLESTICK है जिसको हम लोग हैमर बोलते हैं, और दूसरा ये है जिसको हम लोग INVERTED HAMMER बोलते हैं। तो जब भी hammer candlestick का फॉर्मेशन होता है डाउन ट्रेंड के बाद, इसके बाद क्या होता है, प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जाता है। और जब भी आपका प्राइस अपसाइड की तरफ जाता है और उसके बाद अगर आपका INVERTED HAMMER CANDLESTICK का फॉर्मेशन होता है, प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ जाता है। और आप INVERTED HAMMER और hammer candlestick के बारे में बहुत सारे इंडिविजुअल वीडियो देखे होंगे जहां पे इन दोनों CANDLESTICK के बारे में आपको बहुत सारा इन्फॉर्मेशन होगा। लेकिन मैं इस वीडियो में आपको कुछ अलग बताने जा रहा हूं। मैं बताने जा रहा हूं ये दोनों CANDLESTICK अगर आपका एक साथ फॉर्म हो गया, यानी आपका पहले INVERTED HAMMER फॉर्म हो गया, उसके बाद अगर आपका यहाँ पे HAMMER CANDLESTICK फॉर्म हो गया, तो आप क्या करोगे? आप इसकी बात मानोगे या फिर इसकी बात मानोगे? क्या करोगे? आप टोटली कंफ्यूज हो गए। ये आपके लिए नया कॉन्सेप्ट हो गया, कुछ आपको समझ में नहीं आएगा कि मार्केट में हमें करना क्या है, मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, क्योंकि पहला कैंडल बता रहा है कि मार्केट यहाँ से नीचे जाएगा, जबकि दूसरा कैंडल बता रहा है कि मार्केट यहाँ से अप साइड की तरफ जाएगा। टोटली कंफ्यूज। ये कॉन्सेप्ट आपको कोई नहीं बताएगा। हैमर और INVERTED HAMMER के बारे में बहुत सारे लोग डिस्कस करेंगे, लेकिन जब दोनों एक साथ बनता है तो क्या होता है, मोस्टली ट्रेडर कंफ्यूज हो जाते हैं। और अगर आपको इसके बारे में समझ है तो आप एज ए प्रो ट्रेडर काम कर सकते हैं और यहाँ पे प्रॉफिट बना सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो नॉर्मल ट्रेडर होते हैं वो कुछ समझ में ही नहीं आएगा, वो यहाँ पे कुछ कर ही नहीं पाएंगे। सिमिलरली अगर इसका अपोजिट, सबसे पहले आपका HAMMER CANDLESTICK का फॉर्मेशन हो गया, ठीक है, और उसके बाद अगर आपका INVERTED HAMMER CANDLESTICK का फॉर्मेशन हो गया तो क्या करोगे? पहला बता रहा है कि मार्केट आपका ऊपर जाएगा, दूसरा बता रहा है कि मार्केट नीचे जाएगा। किसकी बात मानोगे? टोटली कंफ्यूज हो गए। तो इस तरह का सेट आपको बहुत बार देखने को मिलेगा और यही अपॉर्चुनिटी होता है जब आप as a pro trader market से प्रॉफिट बना सकते हो, जहां पे नॉर्मल ट्रेडर टोटली मार्केट में कंफ्यूज हो जाते हैं। तो चलिए इसके पीछे का कॉन्सेप्ट समझेंगे और जब मार्केट में ऐसा सिचुएशन आता है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे वो भी समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए। अब देखिए यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, यहाँ पे आपको ये आपको HAMMER CANDLESTICK दिख रहा है और दूसरा ये आपको क्या दिख रहा है, ये आपको INVERTED HAMMER दिख रहा है। अब कुछ लोग इसको SHOOTING STAR भी बोलते हैं, तो दोनों में ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है। हैमर और SHOOTING STAR लगभग आपका एक ही जैसा है और दोनों का कैरेक्टरिस्टिक्स भी लगभग आपका 99% मैच भी होता है। तो दोनों के नाम में कंफ्यूज नहीं होना, हैमर SHOOTING STAR। हम CANDLESTICK के कैरेक्टरिस्टिक्स को यहाँ पे हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आपका पहला ये कैंडल बन गया, दूसरा ये कैंडल बन गया, क्या करोगे? यहाँ से आप अप साइड की तरफ जाओगे या फिर यहाँ से आप डाउन साइड की तरफ जाओगे? क्या करोगे? आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा, इसके पीछे का नहीं देखना, इसके आगे का क्या हुआ नहीं देखना। ये दोनों अगर फॉर्म होता है, बस आपको ये दो CANDLESTICK पे रुक जाना। इसके बाद आप क्या करोगे? लाइव मार्केट में अगर आपका ऐसा सिचुएशन मिलता है तो आप सही से डिसीजन ही नहीं ले पाओगे कि आपको करना क्या है। तो यहाँ पे आपको बताएंगे कि करना क्या है। इससे पहले एक और एग्जाम्पल को हम समझते हैं। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या हुआ, पहला ये आपका परफेक्ट तो नहीं, लेकिन hammer candlestick जैसा फॉर्मेशन हुआ है। उसके बाद वापस से दूसरा आपका परफेक्ट hammer candlestick फॉर्म हुआ है, यानी दो दो आपका यहाँ पे hammer candlestick फॉर्म हो रहा है। उसके बाद तीसरा क्या हुआ, तीसरा आपका INVERTED HAMMER CANDLESTICK का फॉर्मेशन हो गया है, यानी दो हैमर एक INVERTED HAMMER। अब आप किसकी बात मानोगे? दो हैमर है एक INVERTED HAMMER है, दो की बात मानोगे या फिर अकेला जो फॉर्म हुआ उसकी बात मानोगे? वापस से सिचुएशन ऐसा आ गया जहां पे आप टोटली कंफ्यूज हो गए, आपको कुछ समझ में नहीं आएगा क्या करना। यही सिचुएशन से आपको बाहर निकलना है और यही सिचुएशन से अगर आप समझ के बाहर निकल जाएंगे तो आप एज ए प्रो ट्रेडर बन सकते हैं, जहां पे आपको प्रॉफिट बनाना थोड़ा सा आसान हो जाएगा एज ए नॉर्मल ट्रेडर। और ये सारा कॉन्सेप्ट आपको कोई नहीं बताएगा, सिंपल सा hammer INVERTED HAMMER CANDLESTICK के बारे में जो बुकिश नॉलेज होता है वो आपको बता दिया जाएगा, लेकिन जो प्रैक्टिकल नॉलेज होता है, जो चार्ट पे बनता है, वो आपको कोई नहीं बताएगा। बैक टू बैक अगर फॉर्म हो रहा है तो इस सिचुएशन में आपको क्या करना है, चलिए इसके पीछे का कॉन्सेप्ट समझते हैं और उसके बाद हम समझेंगे कि इसके बाद हमें करना क्या है। तो वापस से हम यहाँ पे पहले एग्जाम्पल की तरफ आना चाहेंगे। अब यहाँ पे इसके पीछे का थोड़ा सा हमें कॉन्सेप्ट समझना है। कॉन्सेप्ट अगर आपका क्लियर हो जाएगा फिर आप इजीली डिसीजन ले सकते हैं कि इस दोनों के बनने के बाद हमें एग्जैक्ट करना क्या है। तो यहाँ पे अब देखिए क्या हो रहा है, प्राइस पहले आपका ऊपर से नीचे साइड की तरफ आ रहा है, यानी यहाँ पे क्या है, सेलर्स मार्केट में हावी है, सेलर्स मार्केट को कंट्रोल किए हुए, ठीक है। उसके बाद इस CANDLESTICK पे क्या हुआ, इस CANDLESTICK पे बायर्स जबरदस्त एंट्री किए और बायर्स ने मार्केट को टेक ओवर कर लिया, यानी यहाँ पे क्या हुआ, पावर का ट्रांसफर हुआ सेलर्स से बायर्स में, यानी बायर्स यहाँ पे मार्केट को कंट्रोल कर लिए। और जैसे ही बायर्स मार्केट कंट्रोल किए उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद आपका यहाँ पे hammer candlestick का फॉर्मेशन हो गया, यानी ये इंडिकेशन दिया है कि प्राइस आपका और अपसाइड की तरफ जाएगा। उसके बाद आपका प्राइस ऊपर की तरफ भी गया, 380 से 388 के लेवल तक पहुंचा है। लेकिन उसके बाद वापस से क्या हुआ, वापस से आपका यहाँ पे INVERTED HAMMER बन गया, जिसको हम IH बोल देते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या दिखा दिया, इस CANDLESTICK पे दिखा दिया कि सेलर्स ने मार्केट को कंट्रोल कर लिया और यहाँ पे सेलर्स बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं। बायर्स का भी प्रेजेंस है, ये नहीं है कि बायर्स यहाँ पे खत्म हो गए, बायर्स का भी प्रेजेंस है, लेकिन सेलर्स बहुत ज़्यादा एक्टिव है और मार्केट किसके कंट्रोल में आ गया, मार्केट कंट्रोल में आ गया सेलर्स के। यानी यहाँ से बायर्स मार्केट कंट्रोल किए हुए थे, लेकिन इस कैंडल पे क्या हुआ, वापस से सेलर्स ने मार्केट को कंट्रोल कर लिया। यानी ये जो जोन है, ये जोन आपका क्या बन गया, रेजिस्टेंस जोन बन गया। यानी सेलर्स ने बोला कि भाई तुम बायर्स हो, तुम इसके नीचे रहो, इससे ऊपर आने की कोशिश मत करो, क्योंकि इससे ऊपर हमारा इलाका है, अगर इससे ऊपर आओगे तुम पीटे जाओगे, वापस से तुम्हें नीचे भागना पड़ेगा। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद देखिए वापस से बायर्स ने बोला भाई हम यहाँ पे रुकने वाले नहीं है। ये क्या किया, दम लगाया और फिर आपका अपसाइड की तरफ निकला। यानी ये कहाँ पहुँच गया, सेलर्स के एरिया में पहुँच गया, यानी दूसरे के एरिया में पहुँच गया। और जैसे ही दूसरे के एरिया में पहुँचा, ये वहाँ पे क्या हुआ, कमजोर दिखा, क्योंकि वहाँ पे सेलर्स बहुत ज़्यादा एक्टिव थे। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद सेलर्स ने बोला भाई तुम रुको, हम अपना दम दिखाते हैं। फिर सेलर्स ने अपना दम दिखाया और प्राइस को आपका बहुत ज़्यादा नीचे ला के छोड़ दिया, यानी जहाँ से वो स्टार्ट किए थे ऊपर चढ़ रहा, वहीं पे ला के उनको छोड़ दिया। यानी यहाँ पे ओवरऑल सेलर्स ने अपना दम दिखा दिया। अब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे ये आपका hammer candlestick जो कि हमें पॉजिटिव साइन दे रहा है, और ये आपका INVERTED HAMMER CANDLESTICK जो कि हमें क्या दे रहा है, निगेटिव साइन दे रहा है। तो यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट हमने डिस्कस किया था, पहले हैमर बना, लेकिन हैमर को हरा के क्या बना, INVERTED HAMMER। मतलब यहाँ पे बायर्स का दबदबा था, लेकिन आगे क्या हुआ, अगले CANDLESTICK पे सेलर्स ने बायर्स को हरा दिया। यानी ये जो कैंडल बन गया, अब यहाँ पे बन गया लूजर CANDLESTICK, और ये जो CANDLESTICK है ये हमारा क्या बन गया, विनर CANDLESTICK। तो मार्केट किसकी बात सुनेगा, विनर्स का या लूजर का? लाइफ में भी यही होता है, जो लोग सक्सेस होते हैं सारे लोग उन्हीं का बात मानते हैं, जो लोग लूजर्स होते हैं, जो लोग फेल्योर होते हैं, बात उनकी कोई नहीं मानता, उनकी कोई वैल्यू नहीं करता। तो मार्केट भी यही काम करेगा, विनर्स का वैल्यू करेगा। आप एक एग्जाम्पल के थ्रू समझ सकते हैं। यूपी इलेक्शन के बारे में आपको सबको पता होगा कि अभी बाबा जी हैं वहाँ पे, योगी जी हैं, उससे पहले कौन थे, उससे पहले थे अखिलेश यादव, एसपी समाजवादी पार्टी के। तो अभी वहाँ पे किन का दबदबा चल रहा है, अखिलेश यादव का चल रहा है या फिर योगी जी का चल रहा है? ऑब्वियसली योगी जी का चल रहा है। अखिलेश यादव लूजर है। इस CANDLESTICK को आप अखिलेश यादव समझ सकते हैं और इस CANDLESTICK को आप क्या समझ सकते हैं, योगी जी समझ सकते हैं, जो वहाँ पे विनर है। तो यूपी में अब किनका दबदबा चल रहा है, योगी जी का दबदबा चल रहा है, यानी जो वहाँ पे विनर्स हैं, जो वहाँ पे सक्सेसफुल हुए, उनका दबदबा चल रहा है और दोबारा से इलेक्शन जीत के वही वापस भी आए हैं। तो जो सबसे विनर होता है, जो पावरफुल होता है, लोग उन्हीं की बात मानता है। तो यहाँ पे भी लोग इन्हीं की बात मानेंगे, यानी यही CANDLESTICK यहाँ पे मार्केट के डायरेक्शन को तय करेगा। ये क्लियर हो गया। अब यहाँ पे देखिए, ये CANDLESTICK देख के हमने क्या डिसाइड कर लिया कि हमें यहाँ पे सेल साइड की तरफ जाना, ठीक है, मार्केट का डायरेक्शन यहाँ से नीचे जाएगा। अब यहाँ पे हमें सेल साइड की तरफ जाना कब है, ये पॉइंट भी बहुत ज़्यादा क्रूशियल है। आप डिसीजन तो पता कर लिए, मार्केट के डायरेक्शन को तो पता कर लिए, लेकिन अगर आप एंट्री सही जगह पे नहीं करोगे तो आप नुकसान में चले जाओगे। यहाँ पे सेल कर दोगे, मार्केट ऊपर गया, स्टॉप लॉस आपका हिट हो जाएगा। सेल करने का भी परफेक्ट जगह यहाँ पे आपको पता करना होगा। ये जो कैंडल है इसका लोएस्ट पॉइंट है, जैसे ही लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके मार्केट नीचे आएगा वहाँ पे हम क्या करेंगे, हम अपना एंट्री लेंगे। यानी हम यहाँ पे इस लेवल के आसपास हम क्या करेंगे, एंट्री लेंगे। ठीक है, हमने एंट्री डिसाइड कर लिया कि इसके लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके अगर प्राइस नीचे आया तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। यानी ये कैंडल फॉर्म होने के बाद हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे बाई नहीं करेंगे, हम सेल करेंगे जब उसके लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके प्राइस नीचे आएगा तो। अब इसके बाद प्राइस ऊपर गया, अब ये कैंडल फॉर्म हुआ है, क्यों फॉर्म हुआ है? ये कैंडल फॉर्म हुआ है ट्रैप करने के लिए। जिनको इन्फॉर्मेशन नहीं होगा, जबरदस्त सॉलिड कैंडल है, लग रहा होगा कि ब्रेकआउट दे दिया, इस कैंडल को हाई को ब्रेक करके ऊपर निकल गया, मतलब इसको ब्रेक करके ऊपर निकलने वाला। ये ट्रैप है, बहुत सारे लोग यहाँ पे ट्रैप में फंसे होंगे और जो भी लोग ट्रैप में फंसे होंगे अगले कैंडल पे उनका स्टॉप लॉस हिट हुआ होगा। तो यहाँ पे क्या कर रहा है, ये आपको इस ट्रैप से भी बचा रहा है। यानी ये जो कॉन्सेप्ट हमने समझ लिया, इस कॉन्सेप्ट के जरिए यहाँ पे जो ट्रैप बिछाया गया, इस ट्रैप से भी हम बच रहे हैं और अल्टीमेटली हम सही जगह पे सेल साइड की तरफ एंट्री कर रहे हैं। ठीक है, हमने एंट्री तो ले लिया। अब हमारा टारगेट प्राइस क्या होगा? टारगेट प्राइस की बात करें तो जो इससे पहला CANDLESTICK का लोएस्ट पॉइंट है वो हमारा टारगेट प्राइस बन जाएगा। ठीक है, अगर हम बाई कर रहे हैं तो इससे पहले CANDLESTICK का जो हाईएस्ट पॉइंट होगा वो हमारा टारगेट प्राइस बन जाएगा। तो पहला टारगेट प्राइस यहाँ पे, यानी यहाँ पे आते ही क्या करेंगे, हम अपना जो स्टॉप लॉस है वो बाइंग प्राइस से यानी सेलिंग प्राइस से नीचे ले आएंगे ताकि यहाँ पे मुझे अल्टीमेटली नुकसान ना हो। उसके बाद जो उसके बाद कैंडल फॉर्म हुआ ये हमारा दूसरा और अल्टीमेट टारगेट प्राइस बन जाएगा। फिर यहाँ पे देखिए प्राइस आया, यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक करके निकल जाएंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पे सही जगह पे एंट्री ले सकते हो, आप अपना टारगेट प्राइस फाइंड कर सकते हो, आप ट्रैप से भी बच सकते हो। तो ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया। सिंपल सा यहाँ पे कॉन्सेप्ट है, जो CANDLESTICK आपको लास्ट में फॉर्म हुआ है वो CANDLESTICK को आपको फॉलो करना, यानी मार्केट अपने नियरेस्ट CANDLESTICK को फॉलो करता है। ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। इससे पहले भी मैंने यहाँ पे GRAVESTONE DOJI और DRAGONFLY DOJI के ऊपर वीडियो बनाया था। अगर आपने वो वीडियो देखा होगा तो इससे रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट है वो आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि जो कॉन्सेप्ट हमने वहाँ पे यूज़ किया था सेम कॉन्सेप्ट यहाँ भी यूज़ किया है। इसके बाद हम दूसरे एग्जाम्पल चलते हैं, वो एग्जाम्पल समझने में आपको आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब यहाँ पे देखिए पहला क्या हुआ, पहला यहाँ पे hammer candlestick का फॉर्मेशन हुआ जिसको हम एच से डिनोट कर देते हैं। परफेक्ट तो नहीं है लेकिन उससे मिलता जुलता है। दूसरा ये भी आपका क्या हुआ, ये भी आपका hammer candlestick का फॉर्मेशन किया है, यानी लगातार दो hammer candlestick का फॉर्मेशन हुआ। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद आपका INVERTED HAMMER CANDLESTICK का फॉर्मेशन हो गया जिसको हम I H से डिनोट कर देते हैं, यानी हैमर हैमर फिर INVERTED HAMMER। तो अब यहाँ पे क्या करोगे, यहाँ पे तो दो हैमर फॉर्म हो गया, एक हैमर और एक INVERTED HAMMER फॉर्म होता तो समझ में आता, लेकिन यहाँ पे दो हैमर फॉर्म हो गया तो क्या कुछ अलग होगा? कुछ अलग नहीं होगा। यहाँ पे बायर है, बायर्स ने मार्केट कंट्रोल किया, ठीक है, यहाँ पे बायर्स ने मार्केट को कंट्रोल किया। अब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे बायर ही मार्केट को कंट्रोल कर रहे हैं, लेकिन सेलर्स ने अपना प्रेजेंस दिखा दिया। यहाँ पे सेलर्स ने अपना प्रेजेंस दिखा दिया कि यहाँ पे हम भी एक्टिव है और सेलर्स ने भी काफ़ी हद तक अपना दम दिखाया है। मतलब ये कैंडल फॉर्म होने के बाद यहाँ पे हम क्या नहीं करेंगे, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ बिल्कुल भी नहीं जाएंगे। hammer candlestick फॉर्म हुआ है, सेल साइड की तरफ कब जाएंगे? ये जो लो है ये लो को ब्रेक करके प्राइस नीचे आएगा तो क्या करेंगे हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ जाएंगे। क्लियर करके बता देता हूँ, इस लो को ब्रेक करके नीचे आएगा सेल करेंगे, ठीक है, हमें बाई साइड की तरफ जाना भी नहीं है। उसके बाद देखिए यहाँ पे ज़बरदस्त बायर्स और सेलर्स के बीच में फाइट चला है, क्योंकि यहाँ पे कंप्लीटली सेलर्स ने मार्केट को टेक ओवर नहीं किया था। अल्टीमेटली यहाँ पे सेलर्स ने टेक ओवर किया, फिर प्राइस आपका नीचे आया, यानी यहाँ पे हम एंट्री लेंगे, यानी जो हमारा यहाँ पे सेल साइड की तरफ एंट्री पॉइंट बनेगा वो बनेगा लगभग आपका 25-10 के करीब। टारगेट प्राइस क्या होगा, पहले बताया था प्रीवियस कैंडल का लोएस्ट पॉइंट, ये हमारा क्या बनेगा फर्स्ट टारगेट प्राइस, ठीक है। दूसरा टारगेट प्राइस उससे पहले CANDLESTICK का लोएस्ट पॉइंट, ये हमारा दूसरा टारगेट प्राइस बनेगा, दूसरा टारगेट प्राइस भी हिट हुआ है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हो। स्टॉप लॉस की बात करें तो स्टॉप लॉस थोड़ा सा यहाँ पे आपको लंबा रखना पड़ेगा, यहाँ पे जो प्रीवियस कैंडल का हाईएस्ट पॉइंट है वहाँ पे रखना पड़ेगा। लेकिन अगर यहाँ पे इसके अपोजिट होता, अगर यहाँ पे पहले आपका inverted hammer candlestick का फॉर्मेशन होता, उसके बाद आपका अगर hammer candlestick का फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या करते हैं, इसका हाईएस्ट पॉइंट नोट कर लेते हैं, इससे ऊपर निकलता तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, बाई करते हैं, यानी इससे ऊपर निकलेगा तभी हम बाई करेंगे। और यहाँ पे हम क्या नहीं करते, यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ नहीं जाते। ये एग्जाम्पल आपको थोड़ा सा कम मिलता है, यानी ये जो दोनों कैंडल है ये आपको एक साथ कम मिलता है, लेकिन जब मिलता है तो आपको अच्छा अपॉर्चुनिटी देता है बाई या फिर सेल साइड की तरफ जाने के लिए, यानी आप प्रॉफिट बना सकते हो, क्योंकि यहाँ पे जो नॉर्मल ट्रेडर है वो कंफ्यूज हो जाएंगे, नॉर्मल ट्रेडर सही से डिसीजन नहीं ले पाएंगे, नॉर्मल ट्रेडर ट्रैप में फंसेंगे, जबकि आप ट्रैप में नहीं फंसोगे, यहाँ से आप बच के निकल सकते हो और आप प्रॉफिट भी बना सकते हो। तो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा और ये यूनिक कॉन्सेप्ट आपने शायद पहले नहीं देखा होगा। तो अगर आपको इस तरह का यूनिक कॉन्सेप्ट आगे भी चाहिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कीजिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।